एक ट्रेडर के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है मार्केट में लंबे समय तक टिके रहना या सर्वाइव करना। और आप मार्केट में लंबे समय तक तभी सर्वाइव कर सकते हैं जब आपके पास एक प्रॉपर RISK management प्लान हो। ज्यादातर ट्रेडर जब इनिशियली मार्केट में एंटर करते हैं तब वे स्ट्रेटजी को ढूँढने में लग जाते हैं कि कोई ऐसी स्ट्रेटजी मिल जाए जो उन्हें लाइफ टाइम पैसा देती रहे। और यह गलत नहीं है, इनिशियली आपको सीखना चाहिए कि मार्केट कैसे काम करता है, PRICE ACTION क्या होता है और इसे कैसे ट्रेड करते हैं। लेकिन सिर्फ स्ट्रेटजी से आप लंबे समय तक मार्केट में टिक नहीं सकते, क्योंकि निन्यानवे प्रतिशत लोग जो मार्केट में बिगिनर होते हैं उनके पास अच्छी स्ट्रेटजी होने के बावजूद वे अपने पैसे को लूज कर देते हैं, क्योंकि उनके पास एक प्रॉपर RISK management strategy नहीं होती। इंटरनेट पर ज्यादातर इन्फ्लुएंसर सिर्फ आपको प्रॉफिट के बारे में बताते हैं, बहुत ही कम ऐसे टीचर होते हैं जो आपको लॉस के बारे में बताएँगे। लेकिन जब कोई ट्रेडर मार्केट में इंटर करता है तब उसे मार्केट में रियलिटी चेक मिलता है, जिससे उसे समझ में आता है कि अब हमें कैपिटल को बचाना होगा, क्योंकि जब आपके पास कैपिटल रहेगा तभी तो आप ट्रेड कर पाएँगे ना। और कैपिटल को प्रोटेक्ट करने के लिए हमारे पास एक वेल डिफाइंड प्लान होना चाहिए, एक well defined risk management strategy होनी चाहिए, जिससे हम अपने पैसों को लूज करने से बचा सकें। इस वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप डिटेल में डिस्कस करेंगे कि मेरा RISK management प्लान क्या है, आप कैसे अपना RISK management प्लान बना सकते हैं, आपके कैपिटल के हिसाब से आपको कितना रिस्क लेना चाहिए, आपकी पोजीशन साइजिंग क्या होनी चाहिए और ट्रेड करते समय आपकी रिस्क रिवॉर्ड रेशियो क्या होनी चाहिए, जिससे आप प्रॉफिटेबल ट्रेड्स बना सकें। आप में से ज्यादातर बिगिनर ट्रेडर हो सकते हैं कि इस वीडियो को पूरा न देखें, क्योंकि इसमें ऐसा कुछ नहीं बताया गया है जो एक्साइटिंग हो। पर हां, यही चीजें आपको प्रॉफिटेबल बनाएँगी, यह आपके लिए जरूरी है। इसलिए मैं आप सभी से यह रिक्वेस्ट करता हूं कि इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखें, पेन और कॉपी ले लें ताकि पूरे वीडियो के नोट्स बना सकें, फिर कभी RISK management पर वीडियो न देखनी पड़े, क्योंकि यह RISK management पर एक कंप्लीट गाइड है। अगर आप सच में मार्केट से पैसा कमाना चाहते हैं तो आपके पास एक परफेक्ट RISK management प्लान होना ही चाहिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले जानते हैं कि हर एक ट्रेड में एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस कैसे फॉलो करना है। हम जितने भी ट्रेड लेते हैं, हर एक ट्रेड लेने से पहले हमें पता होता है कि इस ट्रेड में हमें कितना स्टॉप लॉस लेना है और हम कहां मार्केट से एग्जिट करने वाले हैं। बेसिकली हमें पहले से ही मालूम होता है कि हम कितना पैसा लूज करने वाले हैं और क्या हम उस पैसे को टॉलरेट कर सकते हैं। अगर मेरा जवाब हाँ होता है तभी हम ट्रेड में इंटर करते हैं।
ज्यादातर ट्रेडर्स जब इनिशियल स्टेज में ट्रेड लेते हैं, उनके दिमाग में कुछ ऐसा चलता है कि ये स्टॉक अभी दस रुपए का है, पंद्रह रुपए जब जाएगा तो हमें पांच रुपए का प्रॉफिट होगा। हम सौ क्वांटिटी बाय कर रहे हैं इसलिए हमें पांच सौ रुपए का प्रॉफिट होगा। या जिनके पास ज्यादा कैपिटल है वह अपने हिसाब से कैलकुलेट करेगा पांच हजार या पचास हजार। उस समय उनके दिमाग में सिर्फ यही चलता है कि हम कितना पैसा बनाएंगे, कितना हमें प्रॉफिट होगा। लॉस के बारे में वे नहीं सोचते। लेकिन अगर आप लंबे समय तक trading करना चाहते हैं तो आपको इस पूरे थिंकिंग प्रोसेस को फ्लिप करना होगा। अब आप ऐसे सोचेंगे कि यह स्टॉक अभी दस रुपए का है, हम इसमें दो रुपए का स्टॉप लॉस लेने वाले हैं। अगर हम सौ क्वांटिटी में खरीदते हैं तो हमें दो सौ रुपये का नुकसान होगा। और क्या यह दो सौ रुपये नुकसान लेने से मेरे इमोशंस में कोई बदलाव आएगा? अगर आपका जवाब नहीं है तो ऑफ कोर्स आप उस ट्रेड में एंट्री लीजिए, क्योंकि ऐसे ही ट्रेड को आप कॉन्फिडेंस के साथ होल्ड कर पाएंगे और आप अपने टारगेट या फिर स्टॉप लॉस तक ट्रेड में बने रह पाएंगे। जब भी चार्ट्स पर मेरा सेटअप बनता है तब एंट्री लेने से पहले हम स्टॉप लॉस के बारे में सारी चीजें अच्छे से कैलकुलेट करके अपनी रिस्क कैपेसिटी के हिसाब से एक फिक्स्ड क्वांटिटी के साथ ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। अब ऐसा नहीं है कि अगर हम रिस्क लेने में कैपेबल हैं तो हम कहीं पर भी रिस्क ले लेंगे। हमेशा रिस्क के मुकाबले रिवॉर्ड अगर बड़ा हो तभी ट्रेड में एंट्री लेना प्रेफर करते हैं। उदाहरण के लिए अगर हम आपको कहें कि इस ट्रेड में आपकी विन रेट 50% है, यानी कि इस ट्रेड में प्रॉफिट होने की चांसेस 50% हैं, लेकिन यहां रुपये 100 के रिस्क पर सिर्फ रुपये 10 का रिवॉर्ड है, क्या आप ऐसे ट्रेड में एंट्री लेना चाहेंगे? आपका सीधा जवाब होगा नहीं। अब आप लोगों के मन में एक सवाल आ रहा होगा कि कौन सी रिस्क रिवॉर्ड रेशियो सबसे आइडियल है, पर इस सवाल का जवाब सीधा नहीं है, क्योंकि हर एक स्ट्रेटजी के हिसाब से आपको चेक करना होता है कि उस स्ट्रेटजी से अगर हम ट्रेड करते हैं तो कौन सी रिस्क रिवॉर्ड रेशियो में हमें बेहतर रिजल्ट मिलता है। और आप जो भी स्ट्रेटजी को फॉलो करते हैं, चाहे वह price action हो, ट्रेंड लाइन सपोर्ट हो या कोई और स्ट्रेटजी, उसे पहले बैक टेस्ट करिए। 50 से 100 बैक टेस्ट ट्रेड्स में देखिए कि कौन सी रिस्क रिवॉर्ड रेशियो आपके लिए सबसे ज्यादा प्रॉफिटेबल है। आइडियली मैं आपको बता दूं जो मैं फॉलो करता हूं, अगर मैं कोई swing trading कर रहा हूं तो एक से तीन का रिस्क रिवॉर्ड रहता है, और अगर मैं intraday कर रहा हूं तो एक से दो का रिस्क रिवॉर्ड मिनिमम होना चाहिए। अगर एक से दो का रिवॉर्ड नहीं हो रहा है तो हम उस ट्रेड में एंट्री नहीं लेते हैं। ये मेरा रूल है। आप चाहें तो इसे अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं। मैं आपको एक चार्ट दूंगा जिससे आपको यह पता चल जाएगा कि आपकी स्ट्रेटेजी की विन रेट के हिसाब से आपको किस रिस्क रिवॉर्ड रेशियो में प्रॉफिट, लॉस या फिर ब्रेक इवन होगा।
स्क्रीनशॉट ले लेना ताकि आपको दोबारा वीडियो फिर से देखना ना पड़े। हर एक ट्रेडर की सबसे बड़ी दिक्कत होती है ब्रोकरेज। कैपिटल का ज्यादातर हिस्सा ब्रोकरेज में चला जाता है। आप अपना DEMAT ACCOUNT M stock broker के साथ खोल सकते हैं, जहां सभी फाइनेंशियल एसेट्स में ट्रेड करने पर आपको जीरो ब्रोकरेज लगेगा। चाहे आप delivery, intraday, futures and options, mutual funds या आईपीओ में ट्रेड या इन्वेस्ट करें, आपको लाइफ टाइम जीरो ब्रोकरेज का फायदा मिलेगा। अकाउंट ओपनिंग फीस नौ सौ निन्यानवे रुपये है और अकाउंट मेंटेनेंस चार्ज के दो ऑप्शन हैं। पहला एक सौ उनचास रुपए का, जिसमें आपको बीस रुपए प्रति ट्रेड ब्रोकरेज लगेगा, और दूसरा नौ सौ निन्यानवे रुपए का, जिसमें लाइफ टाइम जीरो ब्रोकरेज और मेंटेनेंस रहेगा। अगर आप trading में सीरियस हैं तो आप अपना DEMAT ACCOUNT जरूर खोलें। फिर चाहे आप एक दिन में कितने भी ऑर्डर प्लेस करें, आपको कोई भी ब्रोकरेज नहीं देना पड़ेगा। अकाउंट ओपनिंग के समय आपको कुल नौ सौ निन्यानवे रुपए अकाउंट ओपनिंग फीस और नौ सौ निन्यानवे रुपए account maintenance charge plus GST देना होगा। एक बार अगर आप इन्हें पे कर देते हैं तो आपको फिर कभी ब्रोकरेज पे करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हर एक फ्रेंड को रेफर करने पर आपको पाँच सौ पचपन रुपए मिलता है। यहाँ एक हजार से ज्यादा स्टॉक्स पर चार गुना ई मार्जिन फैसिलिटी मिलती है मार्केट में सबसे कम इंटरेस्ट रेट पर, जिसे आप लाइफ टाइम तक होल्ड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से अकाउंट ओपन करने पर मेरी तरफ से आपको सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजरी ग्रुप का एक्सेस फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। अब आपको यह समझना होगा कि हर ट्रेड में आपको कितना रिस्क लेना चाहिए। इसका जवाब हर एक ट्रेडर के लिए अलग हो सकता है। मैं कितना रिस्क करता हूं, आप कितना रिस्क करेंगे या कोई तीसरा कितना रिस्क करेगा, यह सब आपके कैपिटल साइज के हिसाब से डिसाइड होता है। उदाहरण के लिए, अगर मेरी कैपिटल एक लाख रुपए है तो मैं एक से दो प्रतिशत पर ट्रेड रिस्क लेता हूं। और अगर आप एक बिगिनर हैं तो आपके पास बहुत कम कैपिटल होंगे, इसलिए मेरा सुझाव रहेगा कि आप अपने कैपिटल का भी एक से दो प्रतिशत ही पर ट्रेड रिस्क लें। उदाहरण से समझते हैं। अगर आपका कैपिटल दस हजार रुपए है तो इस हिसाब से आपको सौ से दो सौ रुपए के बीच में पर ट्रेड रिस्क लेना है। ज्यादा रिस्क क्यों नहीं लेना है यह मैं बाद में बताऊंगा, क्योंकि इसका आपके कैपिटल पर बहुत नेगेटिव इफेक्ट होता है। ऐसे में आपको लग सकता है कि इतने कम रुपए रिस्क करने पर हमारा स्टॉप लॉस बहुत छोटा हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। देखिए, अगर आप फ्यूचर एंड ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं तो 100 से 200 रुपए बहुत जल्दी हिट हो सकते हैं, क्योंकि आपका पोजीशन साइज ऑप्शन बाइंग में खासकर सही नहीं रहेगा। लेकिन यही चीज अगर कोई ऑप्शन सेलर करता है तो ऑप्शन सेलिंग में रिस्क पहले से ही मैनेज्ड रहता है, जिस कारण आप सुनते होंगे कि ज्यादातर ऑप्शन बायर्स मार्केट में लॉस करते हैं और ज्यादातर ऑप्शन सेलर्स मार्केट में प्रॉफिट बनाते हैं। ऑप्शन सेलर्स के पास थीटा गेनिंग के अलावा RISK management का भी फायदा होता है। इसीलिए अगर आपका RISK management फ्यूचर और ऑप्शंस में सही नहीं बैठ रहा है तो आप इक्विटी में ट्रेड करें, चाहे वह intraday स्टॉक्स हो या डिलीवरी स्टॉक्स। लेकिन हम जानते हैं कि ज्यादातर ट्रेडर्स मेरी बात नहीं मानेंगे।
जब आपका कैपिटल खत्म हो जाएगा तभी आपको समझ में आएगा कि उस समय RISK management पर ध्यान देना चाहिए था। trading में जब आपको अपने कैपिटल का 10 प्रतिशत से ज्यादा लॉस हो जाता है तो हमेशा याद रखें कि आपको ब्रेक इवन तक आने के लिए 11 प्रतिशत प्रॉफिट बनाना पड़ेगा। मैं आपको एक चार्ट दूंगा जिसमें दिखाऊंगा कि जब आप अपने कैपिटल का एक प्रतिशत लूज करते हैं तो आपको एक प्रतिशत ही कमाना पड़ेगा ब्रेक इवन तक पहुंचने के लिए। ब्रेक इवन का मतलब होता है आपके इनिशियल कैपिटल तक वापस आना, यानी कि आपकी लॉस को रिकवर करना। अगर आप पांच प्रतिशत लॉस करते हैं तो भी आपको पांच प्रतिशत ही कमाना पड़ेगा, लेकिन जब आपका लॉस दस प्रतिशत हो जाता है तो आपको ग्यारह प्रतिशत कमाना पड़ेगा। उसी तरह जब आपका लॉस बीस प्रतिशत हो जाता है तो आपको पच्चीस प्रतिशत कमाना पड़ेगा, और अगर आपका पचास प्रतिशत कैपिटल लॉस हो जाता है तो आपको सौ प्रतिशत प्रॉफिट कमाना पड़ेगा, तब जाकर आप ब्रेक इवन तक पहुंच पाएंगे। इसी वजह से मैं कह रहा था कि आप मिनिमम रिस्क लें ताकि आपको ब्रेक इवन तक पहुंचने में ज्यादा मेहनत न करनी पड़े या अपने लॉस को रिकवर करने में दिक्कत ना हो। अगर आप एम स्टॉक trading ऐप में अपना DEMAT ACCOUNT खोलना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मैं खुद इसे पिछले एक साल से इस्तेमाल कर रहा हूं और मुझे कभी भी कोई ब्रोकरेज नहीं देना पड़ा। धन्यवाद। अगला वीडियो किस टॉपिक पर होना चाहिए यह आप हमें बता सकते हैं।